Hey everyone welcome back to my channel. So चलो फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लास्ट चैप्टर में हमने एक बंदे को देखा था जिसका पर्स चोरी हो चुका था एंड हमारा जो तेई होता है उसकी मदद करता है एंड बातों ही बातों में ये पता चलता है कि है वो जो बंदा है उसे भी बुक्स का काफ़ी ज़्यादा शौक है, वो भी पुरानी बुक्स का। एंड वो जो बंदा होता है तेई से बुक बोल रहा होता है कि उसे एरिश पाब्लो की बुक चाहिए एंड वो तेई के पास थी तो तेई उसको देने के लिए राज़ी हो जाता है। तेई कहता है कि अगर तुम चाहो तो मेरे होटल चल सकते हो, मैं तुम्हें वो बुक दे दूँगा। अब मैं एक सीन दिखाया जाता है, वो बंदा वहाँ पर खड़ा होता है और हमारे तेई का वेट कर रहा होता है। तेई आता है और कहता है I am sorry, मैंने तुम्हें कुछ ज़्यादा ही वेट करा दिया क्या? एंड क्या तुम इसी बुक को ढूंढ रहे थे, है ना? एंड तभी वो जो बंदा होता है कहता है कि पाब्लो एरिश, हाँ तुम्हें पता भी नहीं है कि मैंने हर एक जगह इसको ढूंढा and thank you so much. तेई जो होता है कहता है कि ओ बार बार थैंक यू कहने की ज़रूरत नहीं है। एंड तभी वो बंदा कहता है कि मुझे समझ में नहीं आ रहा मैं कैसे तुम्हें रीपे करूँ, अगर तुम कभी भी बर्लिन आओ ना तो मुझे एक चांस देना। एंड ओ गॉड मेरा बिजनेस कार्ड, मेरे पास तो मेरा बिजनेस कार्ड भी नहीं है। तभी तेई कहता है बर्लिन? एंड वो बंदा कहता है कि हाँ मैं वहीं पर रहता हूँ एंड मैं यहाँ अपने बिजनेस ट्रिप पे था, तभी मेरा जो सामान है वो चोरी हो गया। एंड तभी जो तेई होता है कहता है, अगर तुम बर्लिन जा रहे हो तो क्या तुम मेरे साथ आना चाहोगे, मैं वहीं पर जा रहा हूँ। एंड तभी जो वो बंदा होता है सोचने लगता है ओह गॉश ये यंग मैन सच में एक एंजल है, सीधे हेवन से ही आया है। एंड तभी जो वो बंदा होता है हमारे तेई का हाथ पकड़ लेता है और कहता है कि थैंक यू सो मच तुम्हारी इस काइंडनेस की, मुझे समझ में नहीं आ रहा मैं कैसे इसका रीपे करूँ। एंड वो रीपे करने के लिए काफ़ी ज़्यादा उतावला हो रहा होता है और फिर से कहता है थैंक यू सो मच. कुछ ज़्यादा चीज़ी सा हो रहा था जो कि हमारे तेई को तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। एंड वो कहता है नो प्रॉब्लम और सोचने लगता है सच में इसका रिएक्शन काफ़ी ज़्यादा बड़ा था जिसकी मैंने उम्मीद नहीं की थी। एंड तभी वो बंदा कहता है कि वेल ये ज़्यादा कुछ नहीं है, बट तुमने जो कुछ भी मेरे लिए किया मैं कभी नहीं भूलूंगा, बट कभी भी किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो मेरे घर तुम रुक सकते हो। अगर तुमने बर्लिन में कोई भी होटल बुक नहीं किया हो तो प्लीज़ मेरे घर पर रुक सकते हो, फील फ्री, तुम जो चाहो वहाँ पर कर सकते हो, तुम प्लीज़ मेरे साथ मेरे प्लेस पे रुकना चाहोगे? एंड जो तेई होता है वो अब समझ में नहीं आता क्या कहे, यस कहे या फिर ना कहे। एंड वो बंदा फिर से कहता है कि प्लीज़ मुझे एक चांस दो तुम्हारी काइंडनेस का एक रीपे करने के लिए बस थोड़ा सा। एंड जो तेई होता है अब वो कार में होता है और वो पर्सन भी उसके साथ कार में होता है। वो बंदा कहता है कि तुमने मुझे बचा लिया, आई रियली मैं तुम्हें सच में अप्रिशिएट करना चाहूँगा इस चीज़ का। एंड तभी कहता मैं एंड तभी तेई जो होता है कहता है तुम्हें इतने फॉर्मल बनने की ज़रूरत नहीं है। तभी बंदा कहता है हाँ तुम सही कह रहे हो, बट मुझे नहीं पता कि तुम्हारा नाम क्या है अभी तक। एंड तभी जो तेई होता है कहता है कि ओ Jong I mean Kim Kim Youngsoo. तो गाइज मैं बता दूं हमारे तेई ने अपना नाम चेंज किया है, आई मीन न्यू आइडेंटिटी है, तो वो जोंग तेई तो कह नहीं सकता, तो उसने किम यंगशू कहा है। एंड वो बंदा होता है कहता ओ Kim Youngsoo and Kim Youngsoo. And तभी जो हमारा तेई होता कहता है कि तुम मुझे किम बुला सकते हो। ये बात सुनते ही वो जो बंदा रहता है कहता है कि तुम एक कोरियन हो, एक डिसेंट कोरियन हो। एंड तभी हमारा तेई कहता है कि हाँ मैं कोरिया कोरियन ही हूँ, मैं वहाँ पर जन्म भी हुआ है और मैं पला बड़ा भी हूँ। यूजुअली जो लोग रहते हैं वो मेरे से काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस्ड हो जाते हैं क्योंकि मैं कोरियन दिखता नहीं हूँ। एंड तभी जो वो बंदा होता है कहता है कि मेरा एक फ्रेंड है जो काफ़ी ज़्यादा क्लोज़ है मेरे, वो भी एंटीक बुक्स उसे पसंद है और वो भी कोरियन ही है, हम लोग बहुत सारी बातें करते हैं बुक्स को लेकर। एंड तभी जो हमारा तेई होता है कहता है कि इंटरेस्टिंग, मेरे अंकल भी एंटीक बुक्स में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं, कभी मौका मिला तो मैं तुमसे ज़रूर इंट्रोड्यूस करा दूंगा अगर तुम चाहो तो। एंड तभी हमारा जो तेई होता है वो कहता है फिर उसके बाद एक दूसरे के साथ बुक चेंज करते रहना आप दोनों। एंड तभी वो जो बंदा होता है कहता है नहीं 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 बिल्कुल नहीं। तभी वो सीरियस एक्सप्रेशन के साथ कहता है कि जो बुक्स होती है ना, जो रेयर बुक्स होती है, उनको किसी और को देना इतना आसान नहीं होता है और और उन्हें सेल करना भी आसान नहीं होता है। बहुत लोग तो इसका बिजनेस कर देते हैं। एंड तुम कभी कभी ये सारी चीज़ें प्रेफर नहीं करना चाहोगे, ऐसी वाली चीज़ें। एंटीक बुक्स जो होती हैं ना, उसको बहुत अच्छे तरीके से ट्रीट किया जाना चाहिए, उसको बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत होती है। हमारे यही सोचने लगता है कि एंटीक बुक, ये तो सच में एंटीक बुक के पीछे पागल है। एंड सोचने लगता है मेरे अंकल इतने बुरे तो नहीं है। एंड तभी वो कहता है ओह आई सी। एंड तभी वो जो बंदा होता है कहता है कि वेल मुझे अच्छा लगा किसी ऐसे पर्सन से मिलकर जो मेरे मेरे जैसा सेम हॉबी रखता है, मुझे अच्छा लगेगा उनसे मिलकर। एंड मुझे तुम्हारे अंकल से मिलने में खुशी होगी अगर कभी तुम्हें मौका मिले तो। एंड तभी जो तेई होता है कहता है आई सी, मेरे जो अंकल हैं उनका भी एक फ्रेंड है, वो भी अपनी सारी हॉबी को शेयर करते हैं उसके साथ। मैं I am sure कि आप सभी लोग मिलकर अच्छा टाइम स्पेंड करेंगे एक दूसरे के साथ। एंड तभी वो आगे कहता है कि ओह, तभी वो जो बंदा होता है कहता है कि ओह ये सारी जो बुक्स है जो मैं यूज़ करता हूँ तुम देख सकते हो सारी एंटीक बुक्स है, तुमने देखा ना। And thank you so much, मैं मेरे पास जब भी अच्छा टाइम मिलेगा ना तो मैं तुम्हें इसका रीपे ज़रूर करूँगा। और तुम्हें पता है किसी दूसरे से एंटीक बुक्स के बारे में बात करना काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। तो यही होता है कहता है कि लेकिन आपका जो वर्क है वो क्या एंटीक बुक से रिलेटेड, आई मीन क्या आपके पास कोई बुक स्टोर है क्या? एंड ये बात सुनते वो बंदा कहता है कि नहीं, मेरे पास ऐसा कुछ भी नहीं है। तभी वो बंदा कहता है नहीं, मैं सेव कर रहा हूँ अपने रिटायरमेंट के बाद के लिए, मैं खुद का बिजनेस स्टार्ट करना चाहता था जब मैं यंग था। एंड तभी जो तेई होता है उसकी तरफ देखने लगता है। तभी वो बंदा आगे कहता है कि मैं बस सारी बुक्स को रिस्टोर करना चाहता हूँ और मैं इस बिज़नेस को आगे बढ़ाना चाहता था, लेकिन ये बिज़नेस इतना ज़्यादा डिमांड में नहीं है। एंड फिर उसके बाद उसे एली की याद आती है, आई मीन हमारे तेई को एली की याद आती है, जहाँ वो दोनों उस जेल में थे ना, तहाँ उन लोगों ने बहुत सारी बातें की थी। तेई कहता है कि तुमने जैसा कि कहा था कि तुम्हारे जो ब्रदर है उनके पास बहुत ज़्यादा वर्क है एंड वो एक इंडस्ट्रियल है। एंड तभी जो हमारा तेई होता है वो कहता है लेकिन तुम उसमें काम क्यों नहीं देते, हाथ तुम्हें भी बटाना चाहिए। जो एली होता है कहता है कि हाँ, मेरा जो ब्रदर है उसका एक ऑर्डिनरी बिजनेस है, हमारी फैमिली बिजनेस लेने से पहले था उसका, बट वो सारी बुक्स एंटीक्स बुक्स को रिस्टोर करना चाहता था और उसने बहुत सारे फ्रेंड्स भी बनाए थे जो कुछ ऐसे ही सेम टेस्ट शेयर करते थे। एंड तभी हमारा जो तेई होता है वो सोचने लगता है पता नहीं सडनली मुझे बैड फीलिंग क्यों आ रही है इस बारे में। एंड वो अपनी जो हाथों की ग्रिप रहती है उसे काफ़ी ज़्यादा टाइट कर लेता है। एंड तभी वो कहता है मैंने अभी रियलाइज़ किया कि मुझे तुम्हारा नाम नहीं पता है। वो बंदा वो कहता है कि ओह कहाँ गए मेरे manners, I am sorry Kim, and तुम मुझे तुम मुझे काइल कह सकते हो। एंड तभी हमारा जो तेई होता है कहता है काइल अच्छा नाम है। और सोचने लगता है कि देखा मैं बेकार में ही अपने लक को लेकर परेशान हो रहा था, मेरा लक इतना भी बुरा भी नहीं है। एंड तभी कहता है कि लेकिन कभी-कभी लोग परेशान हो जाते होंगे ना, आई मीन तुम्हारा फर्स्ट नेम क्या है? एंड ये बात सुनते हुए वो जो बंदा होता है वो स्माइल करते हुए कहता है अच्छा। एंड तभी तेई कहता है आई मीन यूजुअली जो लोग होते हैं वो काइल तुम्हें कहते ही है, लेकिन तुम्हारा पहला नाम? एंड तभी वो जो बंदा होता है कहता है कि ओह ये मेरा फर्स्ट नेम ही है। एंड तभी वो कहता है कि मेरा जो फुल नेम है वो मेरे बिजनेस कार्ड पे है, बट मैं हमेशा अपना फर्स्ट नेम ही यूज़ करता हूँ। वो बंदा आगे कहता है कि जो मेरा यंगर ब्रदर है ना उसने हमारे लास्ट नेम पर खुद का क्लेम किया है। एंड वो आगे कहता है कि इसीलिए अगर कोई भी हमारा जो फर्स्ट नेम है वो कहकर बुलाता है ना तो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाता है। And thank you so much, हमारी जो फैमिली है वही हमारे फर्स्ट नाम का यूज़ करती है। अब इनफैक्ट अब तुम्हें पता है, अब कहीं पर भी मैं ऑफिशियल इवेंट पे जाता हूँ तो मुझे काइल ही कहकर बुलाया जाता है और ये काफ़ी ज़्यादा रेयर होता है कि कोई मेरा लास्ट नेम लेकर बुलाए, इसलिए कोई भी मुझे मिस्टर रिग्रो नहीं कहकर बुलाता, ऐसा कुछ। एंड तेई सोचने लगता वेल शिट।
क्या ये पॉसिबल है कि दोनों रिलेटेड हैं? ओह गॉड, ये ऐसा तो हो ही नहीं सकता, इतनी बुरी किस्मत तो नहीं हो सकती। एंड तभी जो मिस्टर रिग्रो रहता है, आई मीन काइल रहता है, वो कहता है कि क्या हुआ किम, कुछ प्रॉब्लम है क्या? तो ये सोचने लगता है डैम इट, इतनी बुरी तरीके से पनिशमेंट तो मुझे नहीं मिलनी चाहिए, या फिर मैंने कुछ गलत किया था। क्या कुछ गलत किया था? ये तो वो बात हो गई जब मैं अरांडो से निकला था, ये वैसे ही बात लग रही है। अब हमें अरांडो से निकलने का पहले का सीन दिखाया जाता है। हमारा तेई एक कैन लेकर बैठा हुआ था, उसके सामने एली था और सोचने लगता है कि लगता है मैंने इसको कुछ ज़्यादा ही अंडर एस्टिमेट कर लिया। हाँ, नो, ओ गॉड, मैं फिर से उस मिस्टेक को क्यों कर रहा हूँ? मुझे समझ में नहीं आता ह्यूमंस क्यों एक ही मिस्टेक को बार बार रिपीट करते हैं। यहाँ तक कि मैंने को मुरमुर को तब तक पीटा जब तक उसने मुझे ये मेडिसिन दे ही नहीं दी, मैंने तब तक पीटा। लेकिन मैंने सोचा था कि ये तो एक बार में ही बेहोश हो जाएगा, लेकिन ये तो मेरे प्लान को पूरी तरीके से बर्बाद कर रहा है। मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि मैं करूँ क्या। ओके, इस, इस मॉन्स्टर पे इस तरीके का स्टफ क्यों असर नहीं करता है? तभी जो एली होता है कहता है क्या हुआ, तुम इतना क्या सोच रहे हो? आई मीन तुम इस तरीके से सोच रहे हो जैसे मुझे भी अब डर लग रहा है तुम्हारे सीरियस से एक्सप्रेशन को देखकर। हमारा जो तेई होता है सोचने लगता है कि डर लग रहा है, हाँ, और गालियाँ देते हुए कहता है कि हाँ। एंड तभी जो एली होता है कहता है बाय द वे तेई, मैंने सुना कि तुम इंस्ट्रक्टर जियोंग से मिले थे उस प्लेस पर। और तेई जो होता है अब वो सोच में पड़ जाता है उस प्लेस और कहता है हाँ, ये पर्सन ज़रूर उस प्लेस के बारे में जानता होगा। हो गॉड, मुझे इस बारे में ख्याल पहले क्यों नहीं आया। और वो कहता है क्या तुमने मेरे अंकल से बात की उस दिन या फिर कभी रोज़ बात करते हो? एली कहता है कि नहीं, ऑफ कोर्स नॉट, लेकिन फैक्ट ये है कि रेगुलर एक स्टाफ फोर्थ फ्लोर पर जाता है एंड uh, उसके बाद वो इंस्ट्रक्टर मीटिंग में ये सारी चीज़ों को लेकर आया था एंड उसके पास एलिवेटर की सारी रिकॉर्डिंग्स रहती हैं। सो, हाँ, और मैं वही सोच रहा था कि एक इंस्ट्रक्टर जो अपने नेफ्यू को इतना ज़्यादा प्यार करता है, तो अब मैं इस बारे में क्या कहूँ। एंड एक वैसा पर्सन जिसको डायरेक्टर ने खुद बुलाया अपने पास। एंड तभी हमारा जो तेई होता है सोचने लगता है ये बीस्ट ना, इसका फेस तो देखो, इसका फेस देखकर कोई भी नहीं कह सकता कि ये बेहोश होने वाला भी है कि नहीं होने वाला, क्या इस पर उस मेडिसिन का असर हो भी रहा है या फिर नहीं। एंड तभी वो कहता है कि लगता है तुमने मेरी और अंकल की बातें सुन ली है ना। एंड तभी जो अली होता है कहता है हम्म, कुछ भी हो, तुम इतने क्यूरियस क्यों हो? हाँ, ये सारी चीज़ों के बारे में तुम इंस्ट्रक्टर जियोंग के बारे में पूछ सकते हो या फिर उनसे कह सकते हो। और वैसे भी अभी तो स्टार्टिंग है, लेकिन पता नहीं क्यों मुझे मेरा सर चक्कर कर रहा है, मुझे नींद सी आ रही है। एंड तभी जो तेई होता है कहता है कि ओह अब मैं सोच सकता हूँ इस बारे में, बट मुझे सच में सारी चीज़ों के बारे में कोई केयर नहीं है, वट जो कुछ भी होना है होकर ही रहेगा, तो मुझे सोच कर कोई फ़ायदा नहीं। एंड तभी जो एली होता है कहता है हाँ क्या तुम सच में फेथ पर बिलीव करते हो इन सारी चीज़ों में? एंड तभी जो तेई होता है कहता है कि इन सारे चीज़ों में और इन सारे स्टफ़ में मैं इतना ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं हूँ, लेकिन तुम्हारे बारे में क्या, तुम क्या सोचते हो इस बारे में? एंड तभी जो तेई होता है फिर कहता है कि लगता है तुम्हें सच में नींद आ रही है। एली जो होता है कहता है कि हाँ मुझे कुछ दिनों से नींद ठीक से नहीं आ रही है, इसलिए हो सकता है। एंड फिर जो हमारा तेई रहता है वो एली की तरफ देखता है और कहता है एली, और फिर वो आगे कहता है एली क्या तुम सो रहे हो? एली कुछ बोलता नहीं है। जो तेई होता है वो कहता है गुड, ये सच में आखिरकार ये एक ह्यूमन ही निकला, असर हो ही गया। और उसके पास आता है और उसके हाथ में कुछ था जो कि हमें पता नहीं चलता क्या था, और कहता है कि नाउ अब मैं तुम्हें प्रॉपर तरीके से गुड बाय कह सकता हूँ यहाँ से जाने से पहले। अब उसके बाद तेई क्या करता है क्या नहीं हमें तो दिखाया नहीं जाता, और यहीं पर चैप्टर खत्म हो जाता। I hope guys आप सभी को चैप्टर काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Tata and bye bye, see you soon guys.